Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपके एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए class 10th बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान का चैप्टर नंबर 3 और आज हम पढ़ेंगे इसके NCERT Solutions को। चैप्टर का नाम है जाति धर्म और लैंगिक मसले। इस चैप्टर को हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। हर एक टॉपिक को अलग-अलग वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाया गया है। उम्मीद है सारे वीडियोस आपने देख लिए होंगे और अगर नहीं देखे हैं तो सारे वीडियोस बहुत अच्छे तरीके से आप देख लीजिए। अब जैसे ही आपका चैप्टर खत्म होता है उसके बाद आपकी बुक में काफी सारे क्वेश्चन आंसर होते हैं। उन्हीं क्वेश्चन आंसर को हम NCERT solution के फॉर्म में सॉल्व करने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। सारे कोर्सेज आपको NCERT से ही कंप्लीट कराए जाते हैं। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। अगर आपको ई बुक्स और ई नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये बेहतरीन सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। और आज हम सॉल्व करते हैं जितने भी क्वेश्चन इस चैप्टर के हैं NCERT में, वो सारे, ठीक है। <coughs> तो अभ्यास यानी कि एक्सरसाइज में आज का पहला सवाल ये है कि जीवन के उन विभिन्न पहलुओं का जिक्र करें जिनमें भारत में महिलाओं के साथ भेदभाव होता है। वो सारी बातें आपको बतानी है जहां आप अपनी कंट्री में, अपने भारत में देखते हो कि यहाँ पर पुरुषों को ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, महिलाओं को कम, महिलाओं के साथ भेदभाव किया जा रहा है या वो कमजोर स्थिति में हमें देखने को मिलती है। ऑलराइट, तो बताइए भाई कमेंट करके कि आपको क्या लगता है किस क्षेत्र में महिलाओं के साथ भेदभाव किया जा रहा है, कहाँ कहाँ आपको महिलाएं एक कमजोर स्थिति में दिखाई दे रही हैं। ऑलराइट, चलिए तो जब तक आप कमेंट करके मुझे बताइए कुछ पॉइंट्स, कुछ की पॉइंट्स, तब तक हम यहाँ भी देख लेते हैं। तो देखें, महिला, भारत में महिलाओं को निम्न तरीकों से भेदभाव किया जाता है भारत महिलाओं के साथ। तो देखें, पहली बात यह है कि उन्हें पर्याप्त शिक्षा नहीं दी जाती है। जी हाँ, अब पर्याप्त शिक्षा नहीं दी जाती है, ये पता कैसे करोगे? लिटरेसी रेट से, साक्षरता दर से कि भारत में पुरुषों के कंपैरिजन में कितने प्रतिशत महिलाएं एजुकेटेड हैं, शिक्षित हैं या साक्षर हैं। ठीक है, तो पर्याप्त शिक्षा नहीं दी जाती, जिस कारण महिलाओं में साक्षरता की दर जो है, प्रतिशत जो है केवल कितना है, 54% है। वहीं पर पुरुषों में हमें ये कितना दिखाई देता है, पुरुषों की अगर हम बात करें तो 76% दिखाई देता है।
यानी कि पुरुषों के कंपैरिजन में 22% कम है ये दर। ठीक, दूसरी बात, उनके द्वारा किया गया अधिकांश श्रम अवैतनिक है। अवैतनिक का मतलब क्या होता है? सैलरी ना मिलना, वेतन ना मिलना। अवैतनिक का मतलब क्या है? वेतन ना मिलना या बिना वेतन के कार्य, बिना वेतन कार्य, अवैतनिक। जी हाँ, अब जैसे कि अपन देखें अपने घर में माँ होती है तो आ, हमारी मम्मियाँ जो हैं पूरा काम करती हैं घर का, सुबह से उठ के रात तक एकदम काम में लगी रहती हैं, घर की साफ सफाई, बर्तन, कपड़े, खाना बनाना, सबकी देख रेख, सबकी डिमांड्स को पूरी करना। तो क्या उनके बदले उन्हें पैसे मिलते हैं इतने सारे कामों के बदले? नहीं मिलते, लेकिन काम तो वो कर रही है ना, और उनके इस काम को कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं दी जाती। महिलाओं से कह दिया जाता है कि भाई आपका काम तो है घर के अंदर है ना, घर को संभालना और करना ही क्या है, दुनियादारी से मतलब क्या है, बाहर की दुनिया में जाओगी तो देखोगी कितना काम है। मतलब पुरुषों के काम को ही इंपॉर्टेंस दी जाती है और महिलाएं जो काम कर रही हैं उस काम के ना उन्हें पैसे मिल रहे हैं और ना ही उतनी इंपॉर्टेंस उनको मिल रही है। ठीक है, और कहीं-कहीं अगर महिलाएं काम करती भी हैं, ऑफिस जाती हैं या कोई दूसरा काम भी करती हैं, तो वो जो पैसा उनको मिलता है, जो सैलरी मिलती है, वो पुरुषों के कंपैरिजन में काफ़ी कम मिलती है। तो उनके द्वारा किया गया अधिकांश श्रम अवैतनिक है, बहुत कम पैसा मिलता है और जहां वे काम करती हैं उन्हें पुरुषों की तुलना में बहुत कम वेतन मिलता है। ये तो अन्याय है, भेदभाव है। तीसरी बात, सिर्फ लड़के की चाह के कारण देश के कई हिस्सों में कन्या भ्रूण हत्या का प्रचलन है। लोग क्या चाहते हैं कि बेटा पैदा हो, लड़का पैदा हो, लड़की पैदा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, लड़का ही हमारे वंश को आगे बढ़ाएगा। इस कारण लड़की को भ्रूण में ही मार दिया जाता है, यानी कि गर्भ में ही मार दिया जाता है। अगर पता लग गया कि क्या है, पेट में लड़की पल रही है, तो उसको गर्भ में ही मार दिया जाता है। अब आप ये नहीं सोचते कि भाई अगर लड़की पैदा नहीं होंगी, लड़कियों की संख्या कम होती जाएगी तो कैसे दुनिया आगे बढ़ेगी। आप कहते हो कि वंश बढ़ाने का काम कौन करता है, लड़का करता है, लेकिन जब लड़कों के कंपैरिजन में लड़कियों की संख्या कम होगी तो कैसे ये दुनिया चल पाएगी। ठीक है, बात आ रही समझ में। तो सिर्फ लड़के की चाह के कारण देश के कई हिस्सों में कन्या भ्रूण हत्या का हत्या जो है प्रचलित है। ये सारे सारे पॉइंट्स किसको दिखाते हैं? महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ, फीमेल के साथ होने वाले भेदभाव को दिखाते हैं। ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न तरह की सांप्रदायिक राजनीति का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक उदाहरण भी दें। क्या पूछा गया है? अलग अलग तरह की सांप्रदायिक राजनीति का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक एग्जाम्पल भी दें। तो चलिए समझ लेते हैं इसको भी। सांप्रदायिक राजनीति के विभिन्न रूप देखें। दैनिक जीवन की मान्यताओं में सांप्रदायिक श्रेष्ठता की अभिव्यक्ति धार्मिक संप्रदाय इसका एक अच्छा उदाहरण है। सबसे पहली बात तो आती है कि संप्रदाय किसे कहा जाता है।
संप्रदाय किसे कहा जाता है? यानी कि जब आ, लोग धार्मिक आधार पर बटे हुए हों कि ये इस धर्म के, ये इस धर्म के, ये इस धर्म के, ये इस संप्रदाय के हैं, ठीक है, और उनके बीच धर्म के आधार पर भेदभाव किया जाए तो क्या है वो? वो है सांप्रदायिकता। और जब ये सांप्रदायिकता कहाँ एंटर कर जाती है? पॉलिटिक्स में, राजनीति में एंटर कर जाती है, तो क्या होता है? राजनीति संप्रदाय के आधार पर चलने लगती है। लोग अपने संप्रदाय विशेष को महान मानने लगते हैं और उसी के आधार पर शासन चलाने की बात करते हैं और फिर किसी एक धर्म विशेष के प्रति ही काम किया जाता है, एक किसी संप्रदाय, एक किसी कम्युनिटी के बेस पर ही काम किया जाता है, ठीक है। तो दैनिक जीवन के मान्यताओं में सांप्रदायिक श्रेष्ठता की अभिव्यक्ति धार्मिक सांप्रदायिकता के रूप में हमें दिखाई देती है, ठीक है। एक प्रमुख प्रभुत्व या एक अलग राज्य बनाने की इच्छा, अलग-अलग राज्यों का बंटवारा जो होता है, अगर डिमांड करता है कोई व्यक्ति तो किस आधार पर कर रहा है? एक समय जब राज्यों का बंटवारा हुआ था, राज्यों का विभाजन हुआ था, तो भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्यों को बांटा जाता था, बांटा गया था। और अगर किसी धर्म विशेष के लोग किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में रहते हैं और राज्य में रहते हैं तो वो क्या डिमांड करते हैं कि भाई हमें अपना अलग स्टेट चाहिए, हमें अपना अलग देश ही चाहिए। कभी-कभी तो ऐसी डिमांड भी उठने लगती है। तो एक प्रमुख प्रभुत्व, प्रभुत्व यानी कि सिर्फ हमारा ही अधिकार हो उस क्षेत्र पर, जिस धर्म के हैं उस क्षेत्र पर सिर्फ हमारा अधिकार हो, क्योंकि हम संख्या में ज्यादा हैं, हमारी मेजॉरिटी है, हम बहुसंख्यक हैं, ठीक है। तो एक प्रमुख प्रभुत्व या एक अलग राज्य बनाने की इच्छा जम्मू कश्मीर और मध्य भारत में अलगाववादी नेता और राजनीतिक दल इसका एक उदाहरण है। यहाँ पर क्या पूछा गया है कि सबका एक एक उदाहरण भी आपको देना है जो सांप्रदायिक राजनीति है। तो धार्मिक सांप्रदायिकता जो फैली हुई है वो एक एग्जाम्पल है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है कि जब कोई जगह के लोग जो है एक अलग राज्य बनाने की मांग धार्मिक आधार पर करने लगते हैं तो क्या है वो सांप्रदायिकता की ही डिमांड, सांप्रदायिकता का ही एक स्वरूप है, ठीक है। अब जब एक संप्रदाय विशेष के आधार पर किसी राज्य का निर्माण होगा, कोई स्टेट बनेगा या कोई देश बनेगा, तो वहां की पॉलिटिक्स कैसे चलेगी, वहां का, वहां की राजनीति कैसे चलेगी? उस संप्रदाय विशेष पर आधारित ही चलेगी ना, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो वो क्षेत्र और मध्य भारत में अलगाववादी नेता और राजनीतिक दल इसका एक उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं। फिर मतदाताओं से, यानी कि जो वोटर्स हैं, वोट देने वाले व्यक्ति जो हैं, तो मतदाताओं से अपील करने के लिए राजनीति में धार्मिक प्रतीकों और धार्मिक नेताओं का उपयोग करने के तरीके कई राजनेताओं द्वारा देश के दो सबसे बड़े धार्मिक समुदायों के मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए लागू करी जाती है। मतदाताओं से अपील करी जाती है कि भाई इस पॉलिटिकल पार्टी को वोट देना है, और अगर वो पॉलिटिकल पार्टी किसी संप्रदाय विशेष पर आधारित हुई तो तो वो पॉलिटिकल पार्टी काम किसके लिए करेगी? उस संप्रदाय विशेष के लिए काम करेगी। तो इस तरह सांप्रदायिक राजनीति 2002 में गुजरात में हुए दंगों की तरह सांप्रदायिक हिंसा और दंगों का रूप भी ले सकती है। ठीक है, तो ये हुई आपकी सांप्रदायिक राजनीति और उसका स्वरूप। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, बताइए कि भारत में किस तरह अभी भी जातिगत असमानताएं जारी हैं। आपको बताना है कि भारत में अभी भी किस तरीके से जातिगत असमानताएं जारी हैं। जातिगत असमानताएं कि जब जाति के आधार पर लोगों के साथ असमान व्यवहार किया जाए, भेदभाव किया जाए, ठीक है, उनके बीच समानता ना रहे, तो भारत में किस तरह अभी भी वर्तमान के युग में, जब संविधान का युग है, जब कानून का युग है, तब भी जातिगत असमानताएं जारी हैं। देख लेते हैं। तो समकालीन भारत यानी कि आधुनिक भारत, समकालीन यानी कि अभी का भारत, अभी का समय, अभी के समय का जो भारत है, तो समकालीन भारत से जाति व्यवस्था पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई है। भले ही schedule caste and schedule tribes के लिए यानी कि अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए कई सारे एक्ट बनाए गए हैं, उन्हें संरक्षण प्रदान किया गया, उन्हें रिजर्वेशन दिया गया है और उन्हें ऊपर उठाने की तमाम कोशिशें कानूनी रूप से करी जा रही हैं, लेकिन अभी भी कहीं कहीं समकालीन भारत से जाति व्यवस्था पूरे तरीके से खत्म नहीं हुई है। कैसे, चलिए समझते हैं इसको। देखें तो अब भी ज्यादातर लोग अपनी जाति या कबीले के अंदर ही शादी करते हैं, ठीक है, यानी कि अगर विवाह होना है, शादू, शा, शादी होनी है तो कहाँ होगी? अपनी ही जाति के अंदर होगी, अपनी ही कबीले के अंदर होगी, बाहर नहीं होगी। क्यों? क्योंकि हम अपनी ही जाति में सारी चीजें करना चाहते हैं, जातिगत संबंध हमारी जाति में ही आगे बढ़ने चाहिए। फिर छुआछूत को संवैधानिक किए जाने के बावजूद भी यह पूरी तरह से समाप्त नहीं हुए। छुआछूत, ठीक है, यानी कि अनटचेबिलिटी को संवैधानिक रूप से अपराध माना गया है कि अगर आप किसी के साथ ऐसा व्यवहार करते हैं कि उस व्यक्ति से दूर रहना, उसे टच नहीं होना है, उसका छुआ हुआ पानी नहीं पीना है, खाना नहीं खाना है, तो अगर आप इस तरीके का व्यवहार करते हैं और उस व्यक्ति को इससे बुरा जाहिर सी बात है कि लगेगा, और ये चीज सही पाई जाती है जांच पड़ताल के बाद, तो आपके खिलाफ कानूनी कार्यवाही करी जाएगी। लेकिन इस चीज को कानूनी रूप से अपराध घोषित करने के बाद भी ये पूरी तरीके से समाप्त नहीं हुई है। फिर देखें, सदियों पुराने चलन के प्रभावों को आज भी महसूस किया जाता है, जैसे कि जाति को आर्थिक स्थिति का पैमाना माना जाता है। अब जाति को आर्थिक स्थिति का पैमाना कैसे मानेंगे? उच्च जाति, जो उच्च जाति का वर्ग है उसको माना जाता है कि वो अमीर ही होगा, उच्च जाति के लोग अमीर ही होंगे, ठीक है। और निम्न जाति के लोग जो हैं ऐसा माना जाता है कि वो गरीब वर्ग में ही आएंगे। अब क्यों? क्योंकि भाई उच्च जाति के वर्गों के पास सब कुछ है, सारे रिसोर्सेस पर उनका राइट है, वो हर काम कर सकते हैं, लेकिन निम्न जाति के लोगों को एक निश्चित काम सौंप दिया गया कि आपको सिर्फ यही काम करना है, तो वो आर्थिक रूप से कैसे खुद का विकास कर पाएंगे। ये चीज, ये बात, ये बुराई आज भी कई कई क्षेत्रों में हमें देखने को मिलती है। ऑलराइट, चलिए तो ये तीन बातें हो गई अपनी। अब है क्वेश्चन नंबर फोर, क्या पूछा है? दो कारण बताएं कि क्यों सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनाव के परिणाम तय नहीं हो सकते। ठीक है, दो ऐसे कारण बताने हैं कि जाति के आधार पर भारत में चुनाव के परिणाम तय क्यों नहीं हो सकते। मान लो कि किसी जाति विशेष की संख्या, जनसंख्या उस क्षेत्र विशेष में ज्यादा है, किसी क्षेत्र में चुनाव होने, कोई चुनाव क्षेत्र है, वहां पर मान लो ए जाति के लोगों की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो क्या आप कह सकते हैं कि जो ए जाति का उम्मीदवार खड़ा है, प्रत्याशी खड़ा है, वही चुनाव जीतेगा? बी जाति के लोगों की संख्या कम है और बी जाति के लोगों का उम्मीदवार जो है, जो खड़ा हुआ है, वो नहीं जीत सकता। क्या कहते हो आप? देखा जाए। चलिए, तो अकेले जाति भारत में चुनाव परिणाम निर्धारित नहीं कर सकती है। क्या कहा गया है? कारण क्या था, सवाल क्या था कि दो कारण आपको बताने हैं कि क्यों सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनाव के परिणाम तय नहीं हो सकते। तो हम शुरुआत आंसर की कुछ ऐसे करेंगे कि हाँ, हम मानते हैं कि अकेले जाति भारत में चुनाव परिणाम निर्धारित नहीं कर सकती, क्योंकि पहली बात, कोई भी संसदीय क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां एक जाति का स्पष्ट बहुमत हो। ठीक है, जैसे कि मान लो एक संसदीय क्षेत्र है या चुनाव क्षेत्र है, ठीक है, ये क्या है, संसदीय क्षेत्र है, वहां पर कई सारे कास्ट के लोग हैं, ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी, और मान लो कि ए कास्ट की क्या है, मेजॉरिटी है, यानी कि पॉपुलेशन ज्यादा है, ये बहुसंख्यक हैं, इनकी पॉपुलेशन ज्यादा है, ठीक, इसकी बी की थोड़ी सी और कम है, सी की थोड़ी सी और कम है, डी की थोड़ी सी और कम है। तो क्या आप कह सकते हो कि भाई ये बहुसंख्यक हैं, इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है, तो इनका उम्मीदवार ही, मान लो कि इनका उम्मीदवार है डब्ल्यू, ठीक है, तो क्या डब्ल्यू ही जीत जाएगा? जी नहीं, ठीक है, भले ही दूसरी पार्टी के उम्मीदवार जो है बहुत कम, सॉरी पॉपुलेशन बहुत कम है, तो इनके जीतने के चांसेस आप कहोगे कि कम हो सकते हैं, नहीं, क्योंकि अब लोग क्या देखते हैं, अब अपना जातिगत हित नहीं देखते कि हमें अपने जाति के प्रत्याशी को जिताना है। अब लोग क्या देखते हैं, सबसे पहले अपना आर्थिक हित देखते हैं, अपने यहाँ क्षेत्र में, क्षेत्र का विकास कैसे हो सकता है, क्या सुविधाएं हमें मिल सकती हैं, सामाजिक हित क्या हो सकता है, राजनीतिक हित क्या हो सकता है, ये सारी चीजें देखते हैं। अब सिर्फ जातिगत हित के आधार पर प्रत्याशी नहीं चुना जाता है। तो कोई भी संसदीय क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां एक ही जाति का स्पष्ट बहुमत हो कि भाई ए जाति के लोगों ने, सारे लोगों ने डब्ल्यू को वोट दे दी, ऐसा नहीं होता है। अब क्या होता है कि भाई मान लो कि बी जाति का कोई व्यक्ति है, एक्स व्यक्ति है, ठीक है, तो उसको लोग वोट दें, ए कास्ट के लोग भी दें, सी कास्ट के लोग भी दें, डी कास्ट के लोग भी दें। किस आधार पर? अपने आर्थिक हितों के आधार पर उस व्यक्ति के पर्सनालिटी को देख के ये क्या काम कर सकता है। फिर कोई भी पार्टी किसी विशेष जाति के सभी वोट हासिल नहीं करती है। यही मैंने आपको बत-, बात बताई कि कोई भी पार्टी किसी विशेष जाति के सभी वोट हासिल नहीं करती है, हर एक पार्टी को हर एक कास्ट के वोट मिलते हैं। ये किस पर निर्धारित होता है? उस पर्टिकुलर पर्सन पर, डिस-, अ, पर, पर्सन के आधार पर डिसाइड किया जाता है। ऑल राइट, चलिए पांचवा सवाल, भारत विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की, अ, स्थिति क्या है? भारत की विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति बतानी है आपको, बता दीजिए जल्दी से। भारत की विधायिका जो कानून बनाने वाली संस्था होती है, विधायिका का काम क्या होता है भाई? विधायिका का काम क्या होता है? विधायिका, विधायिका का काम होता है कानून बनाने वाली संस्था, ठीक है। कानून बनाने का काम कौन करता है बताओ भाई जल्दी से। हमारे देश की संसद, संसद में कौन होता है भाई? पॉलिटी पढ़ रहे हैं, बता दो जल्दी से, संसद में कौन कौन होता है? संसद, भारत देश की संसद, पार्लियामेंट की संरचना, स्ट्रक्चर क्या है? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ये होते हैं संसद के तीन अंग, ठीक है। इन तीनों को जब मिला दिया जाता है तो ये होते हैं संसद के तीन अंग, और ये होते हैं संसद के दो सदन, ठीक है। लोकसभा कैसा सदन होता है भाई? निम्न सदन होता है, ये बात तो हमें पता है। और राज्यसभा कैसा सदन होता है? उच्च सदन होता है, ये बात भी हमको पता है, ठीक है। क्लियर हो रही है कहानी? तो जो भारत की विधायिका है उसमें महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति क्या है, महिलाओं की संख्या क्या है कि यहाँ और यहाँ जब सांसद चुन के जाते हैं उनमें महिलाओं की स्थिति क्या है, महिलाओं का प्रतिशत कितना है, ये बात हमसे पूछी गई है। क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, जाति, धर्म और लैंगिक मसले, लिंग के आधार पर किस तरीके का भेदभाव किया जाता है, क्या महिलाओं की संख्या हमें कम दिखाई देती है, देख लेते हैं।
तो देखें, जब विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की बात आती है, उनके रिप्रेजेंटेशन की बात आती है, ठीक है, तो भारत का स्थान दुनिया के देशों में सबसे नीचे पाया गया है भाई साहब। जी हाँ, ठीक है, क्योंकि भारत की विधायिकाओं में महिलाओं की संख्या दूसरे देशों के कंपैरिजन में सबसे कम है। दूसरी बात, महिलाओं का प्रतिनिधित्व हमेशा लोकसभा में 10% से कम और राज्य के विधानसभाओं में 5% रहा है, 5% से भी कम देखा गया है। कहा? लोकसभा की अगर हम बात करें, जो हमारी संसद के चुनाव होते, आम चुनाव होते, लोकसभा के चुनाव होते हैं, वहां पर 10% से कम और राज्य की विधानसभा है जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वहां पर 5% ही रहा है। ठीक है, बाकी का यहां से 90% और यहां से 95% किसके पास गया? पुरुषों के पास गया। ठीक, दूसरी तरफ स्थानीय सरकारी निकायों के मामले में स्थिति अलग है। स्थानीय सरकारी निकाय, पंचायती राज की बात हो रही है, यहां पर हम कहां की बात करेंगे? पंचायती राज यानी कि लोकल सेल्फ गवर्नेंस, स्थानीय स्वशासन की हम बात करें तो दूसरी तरफ स्थानीय सरकारी निकायों के मामले में स्थिति हमें अलग दिखाई देती है। क्योंकि स्थानीय सरकारी निकायों जैसे कि जो पंचायत होती है हमारे क्षेत्र की या नगर पालिकाएं होती हैं, उनमें महिलाओं के लिए बहुत ही बेहतरीन व्यवस्था करी गई है। महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान आरक्षित करे गए हैं, यानी कि 33.33% स्थान क्या किए गए हैं? आरक्षित किए गए हैं, रिजर्व किए गए हैं। ठीक है, कि इतने प्रतिशत महिलाएं स्थानीय स्वशासी संस्थाओं में होनी चाहिए, यानी कि नगर पंचायत, नगर पालिकाओं में, ग्राम पंचायत में होनी ही चाहिए। तो एक तिहाई सीटें आरक्षित करी गई हैं। ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों में 10 लाख से अधिक निर्वाचित प्रतिनिधि महिलाएं हमें देखने को मिलती हैं, क्योंकि वहां पर आरक्षण दिया गया है। और कहीं-कहीं जैसे कि बिहार और इसके अलावा हम मध्य प्रदेश और ऐसे 3-4 राज्य और हैं उनकी बात करें तो वहां पर वहां के लोकल सेल्फ गवर्नेंस में, स्थानीय स्वशासी संस्थाओं में, नगर पंचायत, नगर पालिकाओं में, <coughs> पंचायती राज में 50% स्थान भी महिलाओं के लिए आरक्षित करे गए हैं। तो भाई क्या है जरूरत किसकी है कि जिस तरीके से पंचायती राज में एक तिहाई स्थान महिलाओं के लिए रिजर्व करके रखे गए हैं, ठीक उसी तरीके से हमारे भारत देश की जो विधायिका है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, चाहे हम ऊपर की बात करें पार्लियामेंट की, चाहे हम स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करें, वहां भी आरक्षण की व्यवस्था महिलाओं के लिए लागू कर देनी चाहिए ताकि महिलाओं का प्रतिनिधित्व यानी कि महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन बढ़े। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट, किन्हीं दो प्रावधानों का जिक्र करें जो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाते हैं। धर्मनिरपेक्ष देश, सबसे पहली बात तो ये आती है कि धर्मनिरपेक्ष किसे कहेंगे, धर्मनिरपेक्षता किसे कहा जाएगा। किन्हीं ऐसे दो प्रावधानों का जिक्र करना है जो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाते हैं। धर्मनिरपेक्षता का मतलब ये होता है जहां पर धर्म के आधार पर किसी के भी साथ भेदभाव ना किया जाए, ठीक है। उस देश का संविधान, उस देश की सरकार किसी भी धर्म विशेष को ना माने, उसकी नजर में सारे धर्म बराबर हों, ठीक है। चलिए अब इसको हम आंसर के फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे। सवाल है दो प्रोविजंस ऐसे लिखने हैं। प्रोविजंस, प्रावधान की बात हो रही है, प्रावधान यानी कि संविधान में कानूनी रूप से जिन बातों का जिक्र किया गया हो, प्रावधान, प्रोविजंस यानी कि कानूनी बात कुछ ऐसी कही गई हो जो भारत को एक धर्मनिरपेक्ष देश बनाती हो, तो उसकी हम बात करें। भारत को धर्मनिरपेक्ष देश बनाने वाले दो संवैधानिक प्रावधान निम्न हैं। पहला तो ये है कि किसी भी धर्म का प्रचार करने, पहला क्या है, किसी भी धर्म का प्रचार करने, अभ्यास करने और अपनाने की स्वतंत्रता है। आप जिस धर्म को मानने के वाले हैं, ठीक है, आप उसका प्रचार कर सकते हो। आप दूसरे धर्म को फॉलो करना चाहते हो, फॉलो करो। आप दूसरे धर्म का प्रचार करना चाहते हो, करो। जो भी आप करना चाहते हो, यानी कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। क्या है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। आप भले ही किसी और धर्म में पैदा हुए, लेकिन आपकी आ, आस्था जो है, आपका विश्वास किसी दूसरे धर्म के प्रति है, तो आप वो अपना सकते हो, ठीक है। फिर संविधान धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है। संविधान का कोई धर्म नहीं होगा, सरकार का कोई धर्म नहीं होगा, किसी एक धर्म के प्रति झुकाव नहीं होगा। सभी धर्मों को हमारे देश का संविधान, हमारे देश की सरकार एक दृष्टि से देखती है। तो ये दो प्रोविजंस जो हैं, ये दो प्रावधान हैं, वो हमें बताते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हमारे सामने सॉल्व करते हैं, मजा आएगा। जब हम लिंग विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? जब हम जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो इससे हमारा क्या मतलब होता है, ठीक है। ऑप्शन ए पुरुषों और महिलाओं के बीच जैविक अंतर, ऑप्शन बी समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं, ऑप्शन सी बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, ऑप्शन डी लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में महिलाओं को मतदान का अधिकार ना मिलना। क्या कहेंगे आप?
जब हम लिंग विभाजन की बात करते हैं तो हमारा मतलब क्या होता है? देखो, चार ऑप्शन है आपको, चार ऑप्शन में से आपको ऐसे कई सारे ऑप्शन होंगे कि सही लग रहे होंगे, लेकिन एग्जैक्टली एकदम दमदार ऑप्शन क्या लगता है उसकी खोज करनी है, बता दो जल्दी से। Question number seven objective type question है, NCERT Solutions का ही ये पार्ट है, बताइए जल्दी से। देखा जाए तो इसका सही आंसर बनता है भैया बी, समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिका, ये सबसे सही बनता है। आप कहेंगे ए क्यों नहीं होगा, लिंग विभाजन की बात हो रही है, ठीक है, जेंडर डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही है, तो पुरुषों और महिलाओं के बीच जैविक अंतर वो तो होता ही है, वो तो प्रकृति की देन है, पुरुष अलग है महिला अलग है, उनके बीच जैविक अंतर है, लेकिन धरती पर मनुष्य तो समान है ना, चाहे पुरुष हो चाहे स्त्री हो, वो है तो वो एक मानव है तो वो मनुष्य। अब कोई भी व्यक्ति कितना भी काम करे और कैसा भी काम करे उसमें भेदभाव कैसा, जैसे कि महिलाओं को पुरुषों के कंपैरिजन में कम सैलरी मिलती है अगर वो काम करने के लिए जाती हैं, महिलाएं जो घर का काम करती हैं उन, उनको उसमें गिना नहीं जाता, उनके काम को इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, महिलाओं को चार दीवारी के अंदर बंद रखने की बात कही गई है, तो ये क्या सही है? तो समाज द्वारा जो स्त्री और पुरुष को असमान भूमिकाएं दी गई हैं कि महिला का काम सिर्फ खाना बनाना है, पुरुष का काम बाहर के काम करना है, देखरेख, बाहरी तरीके से आपको पैसा कमाना है, क्या महिलाएं ये काम नहीं कर सकती? महिलाएं जो घर में काम कर रही हैं क्या वो पुरुषों के बराबरी का काम नहीं है? या महिला पुरुषों के जैसा बाहर जाके कमाई का काम कर रही है तो क्या महिला को कम वेतन मिलना चाहिए? नहीं ना, समान काम के लिए समान वेतन की बात होनी चाहिए, ठीक है। तो समाज द्वारा जो स्त्री और पुरुष को असमान भूमिकाएं दी गई हैं, ये ऊपर से नहीं दी गई असमान भूमिका, ये हमारी सोसाइटी ने दी, हमारी समाज ने दी, ये बात गलत है। इसी को हम कहेंगे लिंग विभाजन, ठीक है। बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि ऊपर से जो प्रकृति है या भगवान है उनने कहा है कि बालिकाओं की संख्या इतनी होनी चाहिए और बालकों की इतनी। बालिकाओं को क्यों मारा जा रहा है? हम कन्या भ्रूण हत्या की जब हम बात करते हैं तो कन्या भ्रूण हत्या ही हमने सुना है ना, बालक भ्रूण हत्या तो नहीं सुना है ना हमने कि लड़के को ही जन्म जन्म होने से पहले उसको मार दिया जाता हो, ठीक है। तो ये कहाँ हो रहा है? हमारी सोसाइटी में हो रहा है, ठीक है। तो समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई जो असमान भूमिकाएं हैं वो सही तरीके से लिंग विभाजन को दर्शाती हैं। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर एट, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ही है, बता दो जल्दी से, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन की व्यवस्था कहाँ देखने को मिलती है? लोकसभा में, विधानसभा में, मंत्रिमंडल में या फिर पंचायती राज संस्थाओं में? क्या लगता है? लोकसभा, विधानसभा, मंत्रिमंडल या फिर पंचायती राज संस्थाएं? बताइए जल्दी से। भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था लोकसभा, विधानसभा, मंत्रिमंडल या पंचायती राज व्यवस्था संस्थाएं।
तो ये है भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण कहाँ देखने को मिलता है आपको? लोकसभा में नहीं मिलता, लोकसभा में तो 10% से भी कम रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है, विधानसभाओं में भी 5% से भी कम रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलता है, मंत्रिमंडल में बहुत ही कम एक या दो महिलाएं आपको दिखाई जाएंगी, पंचायती राज संस्थाओं ने ही एक तिहाई सीटें जो हैं महिलाओं के लिए रिजर्व करके रखी हैं, आरक्षण दिया है। ऑलराइट, यानी कि 33.33% आरक्षण स्थानीय स्वशासी संस्थाओं में मिला है। ऑलराइट, चलिए चलते हैं आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 है, सांप्रदायिक राजनीति के अर्थ संबंधी निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सांप्रदायिक राजनीति इस धारणा पर आधारित है कि, यानी कि सांप्रदायिक राजनीति के बारे में बताना है, सांप्रदायिक राजनीति वास्तव में है क्या। देखें, ऑप्शन ए, एक धर्म दूसरे से बेहतर है। ऑप्शन बी, विभिन्न धर्मों के लोग समान नागरिक के रूप में खुशी-खुशी साथ रह सकते हैं। सी, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं। डी, एक धार्मिक समूह का प्रभुत्व बाकी धर्मों पर कायम करने में शासन की शक्ति का उपयोग नहीं किया जा सकता है। क्या लगता है आपको, एक धर्म दूसरे धर्म से बेहतर है? विभिन्न धर्मों के लोग समान नागरिक के रूप में खुशी-खुशी साथ रह सकते हैं। एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं। एक धार्मिक समूह का प्रभुत्व बाकी सभी धर्मों पर कायम करने में शासन की शक्ति का उपयोग नहीं किया जा सकता है। देखा जाए, चलिए हाँ देखें तो इनमें से कौन सा कथन सही है। काफी सारे कथन जो हैं आपको दिए हुए हैं, यहाँ पर आ, आ बा सादा में दिए हैं, चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हैं कि अब कौन कौन से कथन सही हैं। आ बा सा और दा, ऑप्शन बी आ बा और दा, ऑप्शन सी आ और सा, ऑप्शन डी बा और दा। देखा जाए, चलिए तो इसका आंसर बनता है सी आ और सा। अब चलते हैं हम कथन आ और सा की तरफ। सही क्या क्या है, ये भी सही है और ये भी सही है। बात हम किसकी कर रहे हैं, सांप्रदायिक राजनीति की। तो सांप्रदायिक राजनीति इस धारणा पर आधारित होती कि एक धर्म दूसरे धर्म से बेहतर है। जहां सांप्रदायिकता की बात होती है वहां धार्मिक श्रेष्ठता की बात होने लगती है, लोग अपने अपने धर्म को श्रेष्ठ मानने लगते हैं। तो सीधी सी बात है कि सांप्रदायिकता एक तरीके का नेगेटिव कंसेप्ट है, नकारात्मक अवधारणा है। ठीक है, अब सी कैसे सही है, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं, अपनी अपनी कम्युनिटी बना लेते हैं और उसी के आधार पर फिर पॉलिटिक्स होने लगती है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के संविधान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, क्या पूछा है, कौन सा कथन गलत है यानी कि सही नहीं है, किसके बारे में? भारत के संविधान के बारे में। तो ऑप्शन ए है धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है। ऑप्शन बी एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है, क्या ये गलत है? ऑप्शन सी सभी व्यक्तियों को कोई भी धर्म को स्वीकार करने की आजादी देता है। ऑप्शन डी किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का अधिकार देता है। क्या क्या लगता है आपको, बताइए जल्दी से, भारत के संविधान के बारे में कौन सा कथन गलत है? जल्दी से पढ़ लो, क्या लगता है आपको? एक बात तो आपको पता है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। अब सोचो कि क्या हो सकता है, देखा जाए। चलिए, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ये गलत है। यह एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है, ये बात एकदम गलत है, क्योंकि भारत, भारत एक कैसा देश है? भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहां पर धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। और धर्मनिरपेक्ष का मतलब क्या होता है कि हमारे देश का कोई धर्म नहीं होगा, हमारे देश का संविधान, हमारे देश की सरकार का झुकाव किसी धर्म विशेष के प्रति नहीं होगा, सभी धर्म को समान दृष्टि से देखेगा। अब ये बात क्या कही जा रही कि एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है क्या संविधान? बिल्कुल नहीं बताता है। ठीक है, तो धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही है, ये बात बिल्कुल सही है। सभी व्यक्तियों को कोई भी धर्म को स्वीकार करने की आजादी है, आप जिस धर्म को मानना चाहें आप मान सकते हैं, उसका प्रचार कर सकते हैं, उसको अपना सकते हैं। आखिरी में है किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों को बराबरी का अधिकार देता है, बिल्कुल देता है। ठीक, चलिए नेक्स्ट कुछ, हाँ, खाली स्थान पूछा है आपसे कि खाली स्थान पर आधारित सामाजिक विभाजन सिर्फ भारत में ही है। क्या पूछा है? खाली स्थान पर आधारित सामाजिक विभाजन सिर्फ भारत में ही है। क्या लगता है आपको? देखा जाए जाति, जी हाँ, क्योंकि कास्ट सिस्टम सबसे ज्यादा कहाँ देखा जाता है, जाति व्यवस्था सबसे ज्यादा कहाँ दे, देखी जाती है? भारत में। तो जाति पर आधारित सामाजिक विभाजन केवल भारत में ही देखने को मिलता है। चलिए अब सही जोड़ियां मिलानी है भाई, सब तरीके के सवाल कर लिए हमने NCERT सॉल्यूशन में।
तो सही जोड़ियां क्या कहती हैं? आपको दो सूचियां दी गई हैं, सूची वन और सूची टू। तो सूची एक और सूची दो का मिलान करें और नीचे दिए गए कोड के आधार पर आपको सही उत्तर चुनना है। तो सूची एक में पहला पॉइंट क्या है उसको पढ़ लेते हैं, देखते हैं उसकी जोड़ी किससे मिलेगी। देखें तो अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी मानने वाला व्यक्ति, उसे आप क्या कहेंगे? जब राइट की बात हो, जब अपॉर्चुनिटी की बात हो, यानी कि अधिकार और अवसर की बात हो, तो उसमें जब स्त्री और पुरुष को, मेल और फीमेल को एक साथ देखा जाए, मैन और वीमेन को बराबरी से देखा जाए, तो उस कंसेप्ट को आप क्या कहेंगे, उस अवधारणा को आप क्या कहेंगे? क्या सांप्रदायिकता कहेंगे या नारीवादी कहेंगे या धर्मनिरपेक्ष कहेंगे या जातिवादी कहेंगे? ठीक, दूसरा पॉइंट है धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति। जो व्यक्ति धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानता है तो आप उसे क्या कहेंगे? ठीक है, फिर उसके बाद जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति, कि जाति ही किसी कम्युनिटी का मुख्य आधार है। उसके बाद चौथा, व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था के आधार पर भेदभाव ना करने वाला व्यक्ति, उसको आप क्या कहेंगे? ठीक है, चार कंसेप्ट यहां पर आपको दिए हैं, उन चार कंसेप्ट की चार डेफिनेशन आपको दी हैं। सही उत्तर क्या है बताइए जल्दी से। एक की जोड़ी किससे मिलेगी, दो की किससे, तीन की किससे, चार की किससे, जल्दी से कमेंट करके बताइए। तब तक हम देखते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर है सारे गामा में रे, खा का घा गा। चलिए मिलाते हैं इसको। तो देखें, अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी मानने वाला व्यक्ति क्या कहा जाएगा? नारीवादी। नारीवादी कंसेप्ट क्या कहता है? जहां पर स्त्री और पुरुष बराबरी से देखे जाएं। धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति सांप्रदायिक कहा जाएगा, क्योंकि सांप्रदायिकता एक नकारात्मक विचारधारा है जहां पर अपने अपने धर्म को श्रेष्ठ बताने वाली बातें होती हैं। फिर तीसरा पॉइंट क्या था कि जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति जातिवादी कहलाएगा। और अगर चौथा ऑप्शन जो है, व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था के आधार पर भेदभाव ना करने वाला व्यक्ति धर्मनिरपेक्ष कहलाएगा, क्योंकि धर्मनिरपेक्ष की परिभाषा क्या होती है? जहां पर सभी धर्म बराबर हो, धर्म के आधार पर भेदभाव ना किया जाए। ऑलराइट, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्या है भाई? नेक्स्ट कुछ भी नहीं है, सेशन खत्म हो चुका है। काफी सारे क्वेश्चन आंसर भी करे, ऑब्जेक्टिव टाइप भी करे, उसके बाद एक खाली स्थान भी था, सही जोड़ी थी, यानी कि एकदम फुल पैकेज आपको NCERT Solutions में मिल गया। ठीक है, तो अब ये बता दो कहीं कोई डाउट हो, कोई बात, कोई चीज़ आपको समझ में ना आई हो तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब आप तक पहुंचाया जाएगा।
ऑल राइट, चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी अगले सेशन में। अगला सेशन होगा बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मज़ेदार, बहुत इंपॉर्टेंट, वो होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का। तो जल्दी से नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही Next Video अपलोड होता है आपको इसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत मिल जाए और आप उसे तुरंत ही ज्वाइन कर पाएँ। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीज़ें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ दिल्ली, बिहार, यूपी, mb, राजस्थान बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही जगह, एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.